नहीं तो इंसान है अवतार नहीं। गिर उठ और फिर भाग, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। कोशिश करिए, सफलता मिलेगी, असफलता मिलेगी, कुछ ना कुछ तो मिलेगा। सफलता मिलेगी तो बहुत अच्छी बात है, असफलता मिलेगी तो बहुत बड़ा अभ्यास होगा, बहुत बड़ा एक्सपीरियंस होगा, और वो एक्सपीरियंस आपको सफलता तक ले जाएगा। संध्या सिंह जी जुड़ चुकी हैं, विवेक पांडे, अंतिमा, अंकिता सिंह, पंकज कुमार, अनुष्का सिंह और भाई कौन जुड़े हैं, मुकेश केसरवानी जी। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। चलिए आपकी क्लास शुरू हो चुकी है C TET super TET special रूप से। ये आपके लिए एक प्रकार से कंपटीशन वाले छात्रों के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण क्लास है। तो पहला सवाल हम शुरू करते हैं आपके सामने। सभी बच्चे आ जाएं, PVR study चैनल नंबर तीन पर ही सारी क्लास होती है। हाँ, सुपर टेस्ट लिखा है, सुपर टेट लिखा है कि टेस्ट लिखा है यार भाई? टेट लिखा होगा, टेस्ट नहीं लिखा होगा। हाँ, पहले फिर से पढ़ लो एक बार, अगर कोई मिस्टेक है तो बता देना। चलो तो ठीक है, क्वेश्चन नंबर पहला देखो क्या कह रहा है। आ, ध्यान दो आप लोग। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दो पूर्ण, लिखो, दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल चौबीस है। हाँ, यहाँ लिखो, यहाँ क्वेश्चन नंबर पहला है आज का। आ, ये थोड़ा कम सही चल रहा है ना। देखो ये यूपी टेट की परीक्षा में पूछे गए सवाल हैं। यूपी टेट एग्जाम में आए कुछ प्रश्न पंद्रह तक, इसमें इंक डालो पहले, ट्वेंटी ट्वेंटी बूंद कम से कम।
हो गया।
चलो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दो, बहुत ध्यान से समझो। कह रहा है दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल चौबीस है। समझने की कोशिश करिए, ये बहुत कम चल रहा है, मैं थोड़ा इंक डाल के तब फिर शुरू करता हूँ, ठीक है। चलो हाँ, आप लोग सुनो और करो। दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल चौबीस है, इन संख्याओं का न्यूनतम संभव योग क्या होगा? चलो सोचो और बताओ। दो पूर्ण संख्याओं का जो गुणनफल है वो चौबीस है, इन दोनों संख्याओं का न्यूनतम संभव योग क्या होगा? सोच के बताओ। चलो
हो गया।
सोच के बताओ, चलो कितना होगा? हाँ तो मैं लिख देता हूँ, दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल चौबीस है तो इन संख्याओं का न्यूनतम संभव योग। देखो सीधी सी बात है, आपको सिर्फ इनके गुणनखंड समझने हैं। ऑप्शन दे दें क्या? आप लोग ऑप्शन से करोगे? ऑप्शन लिख लो और सेल उसमें से सेलेक्ट करो। दस बारह आठ नौ लिखो, नौ आठ बारह दस। चलिए कोशिश करिए। पूर्ण संख्या बोल रहा है, गुणनफल ट्वेंटी फोर है। भाई देखो सीधी सी बात यह है कि अगर यहाँ पे गुणनफल की बात बोल रहा है ये बंदा, तो मतलब हमें क्या करना है, दो ऐसी संख्याएं लेना जिनको गुणा करने पे चौबीस आ जाए और वो पूर्ण संख्या भी रहे। क्यों पूर्ण संख्या बोल रहा है ना? पूर्ण संख्या मतलब जान रहे हो? पूर्ण संख्या मतलब परफेक्ट रूट नहीं, मतलब होल नंबर। क्यों होल नंबर को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? चलो लिखो। देखो यहाँ पे जो 24 लिखा गया है, इनके गुणनफल क्या क्या हो सकते हैं, आप सोचो इनके गुणनफल क्या क्या हो सकते हैं। भाई 24 है, इसके गुणनफल क्या क्या हो सकते हैं। इसका पहला जो संभव गुणनफल होगा नंबर एक, आठ गुणा तीन होगा, दूसरा है बारह गुणा दो होगा, तीसरा इसका गुणनफल छः गुणे चार हो सकता है, चौथा गुणनफल और क्या हो सकता है, आठ तीन हो गया, और कुछ होगा क्या बताओ। कोशिश करो जल्दी से, फालतू जो कमेंट कर रहे हैं उनको मैं बहुत जल्दी ब्लॉक करके यहाँ से भगा रहा हूँ, ठीक है। पढ़ाई करना है तो चुपचाप पढ़ लो विकास शर्मा, ठीक है, समझ रहे हो ना। स्टोरी सुनना है तो फिर जाओ, स्टोरी अगले संडे को आएगी, फिर संडे संडे स्टोरी सुनाएंगे, इंतजार करो संडे को आना, लव स्टोरी सुनते रहो बस, बाकी पढ़ाई वढ़ाई छोड़ दो। चलो देखो इनमें आप जोड़ सकते हो अलग अलग, और भी कोई होगा क्या? इन दोनों को जोड़ोगे भैया तो आठ तीन ग्यारह होगा, इन दोनों को जोड़ोगे तो चौदह होगा, इनको जोड़ोगे तो दस होगा। हाँ, और कोई है जिनको दो को गुणा करें तो हो जाए चौबीस? है कोई नंबर जिसको गुणा कर दें तो चौबीस हो जाए? नहीं ना, यानी न्यूनतम संभव योग ये है दस है। बात समझ गए ना? इसमें से ऑप्शन नंबर टेन सही होगा, बाकी कोई सही नहीं होगा। आ, फिर से एक बार सवाल पढ़ लो कि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल चौबीस है। भाई दो होल नंबर हैं, हाँ तो ये हो गया ना। चलो आ गया ना समझ में। तीन गुणे आठ, आठ तीन ग्यारह होगा संध्या जी। तीन गुणे आठ ठीक है, चाहे आठ गुणे तीन करो, मतलब तो एक ही हुआ ना, मतलब तो एक ही हुआ। तीन गुणे आठ करोगी तो आठ तीन ग्यारह होगा, और अगर आठ गुणे तीन करोगी तब भी ग्यारह होगा, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा। ये आपका हो गया फर्स्ट।
अगला क्वेश्चन पे ध्यान दो, बहुत ही इंटरेस्टेड एंड मज़ेदार क्वेश्चन है, आप लोग समझने की कोशिश करो भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मुझे लिखने में कुछ सेकंड लगते हैं, आप लोग ऐसे ही अपना सपोर्ट करते रहिए, जल्दी ही डिजिटल बोर्ड भी हो जाएगा, ठीक ना, थोड़ा सा ये भी वक्त बचेगा। लिखो गुणनफल three zero zero one into one zero one में से क्या कह रहा है कि गुणनफल मल्टीपल गुणनफल three zero zero one into one zero one में से क्या घटाया जाए, क्या घटाया जाए जिससे कि three zero zero three one one प्राप्त हो जाए। सोचो, जिससे कि three zero zero three one one प्राप्त हो जाए। चलो बच्चा कोशिश करके मुझे एक बार बताओ क्या होगा। चलो रेडी हो जाओ जल्दी से। हाँ सचिन कुमार जी ठीक है, नए हो, अच्छी बात है, हम चाहते हैं कि आप हर दिन देखें और पुराने हो जाएं। चलिए देखिए क्वेश्चन आप देखने की कोशिश करिए भाई, बार बार कमेंट ना करो एक ही बात, नहीं तो ब्लॉक भी होते हैं यहाँ पे लोग, ठीक है। एक बार बोल दिए बहुत अच्छा लगा, दोबारा बोलोगे तो फिर बहुत बुरा भी लगता है, ठीक है। इसलिए अब उत्तर बताओ, आंसर पे आ जाओ, आंसर दो बस तो बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन फालतू कमेंट करोगे तो बड़ा गंदा लगता है। ऑप्शन देखो मैं लिख रहा हूँ, ऑप्शन क्या है बच्चा लिख लो, सत्ताईस नब्बे। दूसरा ऑप्शन है बच्चा लिखो उनतीस सत्तर। तीसरा ऑप्शन है दुई हजार नब्बे और एक ऑप्शन है दुई सौ सत्तर। सोचो और ऑप्शन सेलेक्ट करो। चलो रेडी, जल्दी से फटाफट। इसमें से कौन से ऑप्शन सेलेक्ट होंगे? देखिए PVR study channel number दो पे आप देख रहे हैं ना, ये स्पेशली कंपटीशन के लिए चैनल है। बाकी पीवीआर स्टडी इलाहाबाद चैनल पे भी आपको क्लासें मिल जाती हैं, लेकिन लेकिन क्या है, ये क्लासें आपको मिल तो जाती हैं, लेकिन उसमें बेसिक वाले ज़्यादा बच्चे होते हैं भाई। बहुत ज़्यादा हीरा मोती भेज रहे थे सचिन कुमार, तुम पाँच मिनट के लिए आराम करो अब, ठीक है। तुम अपनी बात चाहो तो वैसे भी भेज सकते हो लिख के, लेकिन तुम इतना चीज़ लगा दे रहे हो इसमें ना कि पागल हो जाए देख के हम। चलो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा आपको सेलेक्ट करना है। कैसे करोगे सोचो भाई, छोटू स्टूडेंट बताओ। चलो छोटू स्टडी कह रहा है इनके गुणनफल में से क्या घटाएं कि इतना मिल जाए। तो भाई सीधी सी बात ये है बच्चा, मान लेते हैं कि इसमें से यक्स घटाएं, क्योंकि ये बेसिक क्लास तो है नहीं, इसलिए हम डायरेक्टली कर देंगे। क्या करेंगे, डायरेक्टली इसमें से यक्स घटा देंगे। हमने मान लिया यक्स घटाएं और हमें जो मिलने को बोल रहा है उसको इसके आगे लिख देंगे three zero zero three one one. हल कर लेंगे दोनों को सबको और हल करके यक्स का मान निकाल लेंगे और यही क्या हो जाएगा बच्चा, यही आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तीस इकतीस जीरो एक, इनका गुणा भी आप कर सकते हो चाहो तो, ये माइनस है ना। अब भाई इधर साइड में जाएगा तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा। कितना आएगा विकास बाबू, चलो जल्दी कोशिश करो फटाफट जल्दी से। देखो कोई ना कोई तो ऑप्शन बताओ ना यार, विवेक पांडे आप भी बताओ ना कोई ऑप्शन। चलो जल्दी करो, हो गए। सीधी सी बात है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, हमें गुणा कर लेना है। गुणा करेंगे हम तो कितना आएगा पता है, 101 का इसमें गुणा कर लो यार फटाफट आप लोग, चाहे गुणा करना तो जानते हो, कोई बड़ी बात तो है नहीं। हाँ आ, कहो तो मैं गुणा करवा दूं, नहीं तो ऐसे कर लो ये, ठीक है। मल्टीपल करना आप लोग जानते हो, माइनस एक्स बराबर हो जाएगा three zero zero three one one और माइनस ऑप्शन मैं मिटा दे रहा हूँ अब, ठीक है, ऑप्शन मिटा दे रहा हूँ। सत्ताईस नब्बे लगभग ऐसे कुछ आना चाहिए। देखो बेसिक मैथ में एक गुणा भाग बताया गया कैसे गुणा हो गया। अब यहाँ पे मैं गुणा करके नहीं सिखाऊंगा कि मल्टीपल कैसे हो गया, गुणा कैसे हो गया, इसलिए बेसिक मैथ सिखाया जाता बच्चा। हाँ तो ये तीन सौ तीन एक सौ एक, इसमें से घटाओगे तो जो आएगा क्या आएगा, माइनस में आएगा। अब घटाना तो आपको आता ही है, अब इसको भी कहो तो यहीं कर दूं मैं, ये लो चलो तीन सौ तीन सौ ग्यारह, इसको तो करे लोगे ना, उनतीस सत्तर आएगा। सुंदर सिंह बिल्कुल राइट, वेरी गुड। सत्ताईस नब्बे आएगा बच्चा, वेरी गुड, माइनस सत्ताईस नब्बे आएगा, दोनों तरफ माइनस है इसलिए प्लस हो जाएगा, तो सत्ताईस नब्बे इसका आंसर होगा। ठीक है, अरे घटा लो यार, जीरो आएगा, ये नौ आएगा, आ, ये आ, कितना आएगा सात, हाँ चूँकि भाई ये जीरो बचेगा, उसमें से एक उधार देगा तो दस बनेगा, और फिर ये दस में से तीन और ये दो और ये बच्चा एक बचा रहेगा अकेले दो। हाँ ठीक है, ये हो गया आपका राइट आंसर। जल्दी करिए, इसको लिख लीजिए जिनको लिखना है, फिर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। आ, बहुत जल्दी करिए फटाफट यार, ये थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देता है यार, ये आ, कुछ घटा बढ़ी है बोर्ड, मतलब मज़ा नहीं आती, थोड़ा दिखता इधर उधर तो। चलो Brijkant Mishra ji right correct. Next question पे चलें। देखो कुछ सेकंड आप लोग देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो लेना चाहो तो। हो गए, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल बड़ा ही अजीब सा है, कह रहा कि छः बटा पाँच में से में कितने एक बटा दस हैं। चलो बताओ छः बटा पाँच में कितने एक बटा दस हैं। कितना अच्छा है ना ये। ये सब यूपी टेट परीक्षा में पूछे गए सवाल हैं, जो कि आपकी आगामी सुपर टेट और सी टेट और आपका कोई भी टेट है, चाहे तो एमपी वर्ग थ्री आप लोग दे रहे हैं या फिर J TET, H TET, B TET, मतलब किसी भी राज्य का टेट है, सबके लिए महत्वपूर्ण है, याद रखना। चूँकि ये शिक्षक भर्ती परीक्षा में आ चुके हैं सवाल, तो एक बार जो आ जाते हैं ना वो कुछ कुछ साल के अंतराल पे फिर से आते हैं। हाँ चलो तो बच्चा सवाल नंबर तीसरा लिखो। कह रहा कि छः बटा पाँच में में कितने एक बटा दस हैं। क्या है, कितने एक बटा दस हैं। आप लोग ऑप्शन बताओ। चलो पहला ऑप्शन है आठ, दूसरा है बारह, तीसरा दस है और लास्ट ऑप्शन है बच्चा नॉट, इनमें से कोई नहीं। देखो बहुत सिंपल है ये, कह रहा है इसमें से कितने एक बटा दस हैं। देखो जैसे कि मैं आपसे एक सवाल पूछूं, एक सवाल मैं आपसे पूछूं कि दस में दस में कितने दो हैं, तब तो आप बता लोगे बड़े आराम से, बता लोगे ना। अगर मैं आपसे पूछूं दस में कितने दो हैं तो आप बता लोगे। अगर मैं और आसान कर दूं, अब मैं पूछूं चलो बच्चा बताओ चार में कितने दो हैं, सभी बता लोगे। चार में भाई चार रुपया अगर है तो दो दो के दो सिक्के होंगे, मतलब चार में दो दो हैं ना। दस में कितने दो हैं, पाँच दो हैं। लेकिन ये आता कैसे है, ये कैसे पता चला आपको कि दो जो हैं वो पाँच हैं, इसमें दो हैं। इनको हम भाग करते हैं, दस बटा अगर दो करोगे तो ये पाँच आएगा बच्चा। तो हमें पता चल गया कि दस में दस में दो की संख्या कितनी है, पाँच है। ठीक है, तो वैसे हम ऊपर वाला सवाल भी कर ले जाएंगे, बस याद रखना आप कहीं भी ऐसे पूछा जाता है फटाक से भाग करोगे। हाँ छः बटा पाँच में कितने दस हैं, एक बटा दस हैं, भाग कर लो। ये अंदर अंदर का गुणा बाहर बाहर का, तो छः गुणा दस और ये आ, एक गुणा पाँच, पाँच दूना दस बराबर बारह आंसर आ गया। इसमें कोई ट्रिक नहीं लगाना है, बहुत आसान है, चुटकियों में कर लोगे भाई साहब इसको। हाँ पहाड़ा बोलकर भैया सुखलाल गुर्जर जी आप कैसे इसका पहाड़ा पढ़ोगे, एक बटा दस का कौन सा पहाड़ा पढ़ोगे? हम्म हो गए ना, तो मैं इसको मिटाऊं भाई। सभी बच्चे लाइक करो ना यार क्लास को, ऐसे कैसे काम चलेगा यार। जल्दी से सभी लाइक करो, जो भी बच्चे जुड़े हैं सभी जल्दी से सेशन को लाइक करें फटाफट। ये कहने में बड़ा गंदा लगता है यार, लेकिन आप लोग सुनते नहीं हो। जो नए साथी आए हैं चैनल पे वो सब्सक्राइब जरूर करें जल्दी से, और हाँ, और बेल आइकन जरूर ऑन करना, नोटिफिकेशन की बटन बगल में घंटी का निशान आएगा, उसको हल्के में मत लेना, नहीं तो लाइव होगा तो आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा कि लाइव चल रहा है, इसलिए वो घंटा जरूर दबाना। हाँ चलो आगे देखो, थोड़ा अजीब सा लगता है लेकिन ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, नहीं तो बाद में पढ़ ही ना पाओगे। ये हो गया, एक और है, एक और है, वो क्या कह रहा है ध्यान दो। अगला सवाल है नेक्स्ट नंबर आपका चौथा पांचवा नंबर हो जाएगा आज का। हाँ चौथा नंबर कह रहा बच्चा कि तीन सही एक बटा तीन में कितने एक बटा छः हैं। हाँ तीन सही एक बटा तीन में कितने एक बटा छः हैं। चलो बताओ, इसमें आपके ऑप्शन मैं दे दूं। चलो जल्दी से देखते हैं सबसे पहले कौन बता ले जाएगा भाई। सुखलाल, विवेक, पंद्रह अठारह बारह बीस, पंद्रह अठारह, ये लो, चलो फटाफट बता दो बच्चा। सुखलाल गुर्जर नाइन्थ का बच्चा, कितना बार बताऊं, शाम को चलती बाबू, शाम को सात बजे चलती है। कक्षा नौ वाले जितने भी चेले जुड़े हैं वो PVR study 3.0 channel पे जाएं। PVR study 3.0 channel YouTube पे सर्च करें और शाम को सात बजे देखें। देखिए संध्या सिंह का उत्तर आ गया, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है ये। इस तरह के सवाल के लिए हम डायरेक्ट भाग करते हैं, तीन त्रिका नौ एक दस बटा एक, ये है ना कमाल यार, तो गड़बड़ा जा रहा है का। तीन त्रिका नौ एक दस बटा तीन रहेगा ये। हाँ तो फाइनल करोगे बच्चा तो छः गुणा दस और तीन गुणा एक, आंसर आएगा बीस। बिल्कुल संध्या सिंह ने बहुत अच्छी कोशिश किया, इनका बिल्कुल सही है। हाँ ठीक है जी, ब्रिजकांत मिश्रा जी बहुत अच्छी बात है, आपने हेल्प किया स्टूडेंट की, वेरी वेरी थैंक यू आपको। चलो नोट करो जल्दी से। तो भैया आपका ये नंबर सिस्टम आज एंड हो जाता है, संख्या पद्धति आज खत्म हो जाती है सात क्लास में। इसके बाद हम मैथमेटिकल ऑपरेशन पढ़ेंगे, समझ रहे हो ना, गणितीय संक्रियाएं पढ़ेंगे। सात क्लास में हमने संख्या पद्धति के लगभग बहुत कुछ आपको पढ़ा दिए। अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखिए इस लाइव क्लास का, और एक काम करो आप प्लेलिस्ट में चले जाओ भाई, प्लेलिस्ट में जाके देखो तो प्लेलिस्ट में सारी क्लासें उपलब्ध हैं। चाहे आप PVR study Allahabad चैनल देख लो, चाहे PVR study चैनल नंबर दो, क्योंकि ये चैनल नंबर दो स्पेशली कंपटीशन के लिए है। किसी के मन में और कोई अगर चल रहा है बवाल तो बता दो। हाँ आ, आगे चलें, हो गया ना, आया समझ में? अगला क्या है, गणितीय संक्रियाएं। इसमें के भी मैं आपको कुछ सवाल बता दे रहा हूं, लेकिन कल इसको फिर से पढ़ाना पड़ेगा। गणितीय संक्रियाएं आ, देखो आप लोग खोलो, चलो किताब उताब लिए हो तो ठीक है। अगला चैप्टर है गणितीय संक्रियाएं, जिनको मैथमेटिकल ऑपरेशन बोलते हैं। इसमें हम लोग मैथ का ऑपरेशन करेंगे। आ, रहिला खनम जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको। चलिए आपका सेकंड चैप्टर शुरू होता है एक नया अभ्यास जिसका नाम है गणितीय संक्रियाएं। गणितीय संक्रियाएं में कुछ सवाल पूछे गए हैं पिछली कुछ परीक्षाओं में, यूपी टेट में, जिसमें का ये पहला सवाल है। कह रहा है इसमें यक्स का मान ज्ञात कीजिए, x upon eight plus four upon seven, x upon eight plus four upon seven equal fifty three upon fifty six, ये है बच्चा, ठीक है। इसमें यक्स का वैल्यू आपसे पूछा गया है। ऑप्शन आपके सामने है चार पाँच दो तीन। चलो जवाब दीजिए। विवेक, संध्या, ब्रिजकांत, सुशील, सुलेखा राज, कोशिश करो ना यार, इसमें से एक्स का वैल्यू क्या हो सकता है। देखो सिंपल है, बहुत है सिंपल है, अति सिंपल है। X upon eight fifty three upon fifty six minus का फोर अपान सेवन, हाँ ऐसा कर सकते हो ना बच्चा, कोई मुसीबत नहीं, इनको तिरछा मिर्छा करके अपना बराबर करो।
तो ये क्रॉस मल्टीपल करना ही ज़्यादा अच्छा लगेगा ये। सात त्रिक इक्कीस, सात पचे पैंतीस दुई सैंतीस, छः चौक चौबीस हासिल दो, छः पंचे तीस दो बत्तीस, सात छंग बयालीस और सात पचे पैंतीस चार उनतालीस। इसमें कोई दिक्कत है तो बता दो। देखो अगर इसका आप एलसीएम लेते तो थोड़ा और आसान हो जाता, क्योंकि एलसीएम 56 आएगा, हाँ तो नीचे थोड़ा सा मतलब छोटा हो जाता, ये चीज़ है। तो अगर हम एलसीएम ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना। चलो एलसीएम ले लेते हैं यार, ऐसे मज़ा नहीं आएगा, ये बहुत बड़ा हो जाएगा, फिर हमें काटना पीटना पड़ेगा ना, फिर काटना पीटना पड़ेगा का मतलब है एलसीएम लेके हल करो। नंबर बहुत बड़े आ जा रहे हैं, मोटे खोटे आ रहे हैं, फिर समझ में नहीं आएगा। देखो ध्यान दो, यक्स अपान एट, सत्तावन और इसका छप्पन और सात का एलसीएम लोगे भाई तो ये फिफ्टी सिक्स होगा। अब क्या करते हैं हम एलसीएम में भाग करते हैं हर से, हाँ भाग करते हैं ना, तो छप्पन में जब छप्पन से भाग करोगे भाई साहब तो ये एक आएगा, और तिरपन में गुणा कर दोगे तो तिरपन ही रहेगा, माइनस छप्पन में जब सात से भाग करोगे बाबू तो कितना आएगा भाई, सात पच्चीस पैंतीस, सात सात आठे छप्पन, आठ आएगा ना, और आठ का इसमें गुणा कर दोगे आठ चौक बत्तीस, बस यक्स बटा आठ बराबर एक एंड दो एंड फिफ्टी सिक्स। क्यों यही आएगा ना, लिख लो जल्दी से इतना। इसमें कहीं कुछ गड़बड़ है का? नहीं, कहीं गड़बड़ नहीं है। अब तिरछा गुणा कर लो, फाइनल करोगे तो यक्स बराबर आठ गुणा इक्कीस बटा छप्पन आएगा। काट दो भैया, आठ सते छप्पन, सात त्रिका इक्कीस, यक्स का वैल्यू तीन आएगा। सबसे पहले इसका उत्तर दिया था सुशील यादव ने, सुशील यादव ने सबसे पहला जवाब दिया था, ब्रिजकांत मिश्रा ने भी दिया था, विवेक और संध्या सिंह, आपने तो आंसर नहीं दिया, सिर्फ बना ही रही हो आप। दीपांशु रस्तोगी सिर्फ इस चैनल पर ही है लाइव। दीपांशु जी ये कंपटीशन की क्लास है बच्चा, ठीक है, तो ये चैनल कंपटीशन के लिए विशेष रूप से है। तो जितने भी नए बच्चे जुड़े हैं बाबू, जल्दी से सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन जरूर ऑन करेंगे, नोटिफिकेशन की बटन को जरूर ऑन करके रखना। चलिए आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं, फिर अगली क्लास आपकी होगी फिर कल से। ऊपर देखो नंबर दिया गया, आप लोग उस पर संपर्क कर सकते हैं, कोई इंक्वायरी है तो। PVR study Allahabad चैनल पे रात नौ बजे से अभी लाइव होगी, आप लाइव में पढ़ेंगे डीएलएड का सेकेंड सेमेस्टर, ठीक है। और जो सभी क्लास का लिंक चाहते हैं वो हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। अगर नहीं जानते टेलीग्राम क्या है तो जान लो, टेलीग्राम व्हाट्सअप की तरह एक चैटिंग चैटिंग मैसेंजर ऐप है, जिसे आप प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड करके व्हाट्सअप की तरह यूज कर सकते हैं।
रहीला खनम, आपको ऊपर नंबर दिख रहा है ना, आप नंबर पे कल फ़ोन कर लेना दिन में, हाँ ठीक है। ये नंबर लिख लो, नहीं तो seven eight four three eight three two triple nine. कल दिन में दस बजे के बाद फ़ोन कर लेना और आपको सारा तरीका बता दिया जाएगा कैसे क्या करना है। आप मैथ बिल्कुल जीरो से सीख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, बहुत बहुत शुक्रिया आपको। फिर नौ बजे फिर लाइव आते हैं हम PVR study Allahabad channel पे, आप लोग आइए, ज़रूर आइए, भारी से भारी संख्या में।